हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं नीरज है वेलनेस। सो आज रहेगा आर्मी सीरीज का फर्स्ट एक्सरसाइज, फर्स्ट चैप्टर। और सबसे पहले आ, मैं ये बताना चाहूँगा कि कुछ स्टूडेंट्स थे, कुछ जो आर्मी में जाने वाले हैं या Haryana police, Chandigarh police, Delhi police, तो मेरे गांव में तैयारी कर रहे हैं कुछ लड़के, आसपास के भी वहाँ ग्राउंड में तैयारी करते हैं। तो उनकी डिमांड थी कि एक प्री पोस्ट जो स्ट्रेचिंग होती है कि आ, कई लोग बोलते हैं कि भागते टाइम पेन होता है, थोड़ा सा भागते नी में पेन होता है, तो उसी के रिगार्डिंग मैं थोड़ा सा कहाँ पे कमी रहती है पहले ये बताना चाहूँगा कि अच्छे से वार्म अप नहीं होता, अच्छे से कूल डाउन नहीं होता। कुछ लोग आते हैं, आते ही बस ग्राउंड में आए, बस थोड़ा सा एक किया पैर और भागना स्टार्ट कर देते हैं। बॉडी जब तक प्रॉपर वार्म अप नहीं होगी तब तक अच्छे से ब्लड फ्लो नहीं बनेगा, मसल वार्म अप नहीं होगा, तो अच्छे से हीटअप नहीं होगा, तो एक जो आपका स्केलेटन सिस्टम वो आपको सपोर्ट नहीं करेगा। सो, मैं आज वही कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज बताऊंगा प्री और पोस्ट की, कि जब आप ग्राउंड में आए हो तब आपने कौन सी स्ट्रेचिंग करनी है, और जब आप ग्राउंड से जा रहे हो फिटनेस करके अपनी रनिंग करके तो आपने कौन सी स्ट्रेचिंग करती करनी है। सो, ये कुछ स्ट्रेचिंग अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं। यह है प्री वर्कआउट वार्म अप में रहेगी आपकी डायनेमिक स्ट्रेचिंग, जिसमें आपकी मूवमेंट बेस्ड रहेंगी सारी। मैंने आपको पहले ही बताया कि वार्म अप का फ़ायदा बहुत ज़्यादा रहे मिलेगा आपको, इंजरीज कम होंगी, ब्लड फ्लो बढ़ेगा, आपका स्पीड अच्छी रहेगी। कई बार आपने देखा होगा कि एंकल ट्विस्ट हो जाते हैं, आपके बैक में पेन आता है, थाई में, इनर साइड थाई में पेन आता है, तो बहुत सारे रीज़न होते हैं कि आप बॉडी वार्म अप नहीं करते। तो इसमें मैंने बहुत अच्छे से गाइड किया है कि कैसे क्या आपने वार्म अप स्टार्ट करना अपना। ये प्री वर्कआउट चल रही है अब तक। अभी हमने पीछे इनर थाई की सारी किया है और ग्लूट की मोबिलिटी। अभी आपका रहेगा हैमस्ट्रिंग का, बहुत ज़रूरी है हैमस्ट्रिंग की स्ट्रेचिंग करना प्री वर्कआउट में। आपका बैक पेन का मेन ओरिजिन जो रीज़न होता है, हैमस्ट्रिंग की वजह से आपका बैक पेन जाता है रनिंग करते टाइम। जिसकी हैमस्ट्रिंग टाइट है उसको बैक पेन होने के चांस रहते हैं। और स्पेशली कोर वीक, ये आपकी पीजन स्ट्रेच भी कर सकते हो आप इसमें जो मैं ये कर रहा हूँ, बाकी वहाँ नहीं हो पाएगा तो आप दीवार पर रख के भी कर सकते हो। भागते टाइम जो ग्लूट की साइड पेन निकलता है उसके लिए बेनिफिशियल एक्सरसाइज। क्वाड मसल को स्ट्रेच करना ज़रूरी है, ऐसे नहीं करना बिल्कुल भी, पीछे की तरफ बिल्कुल नहीं खींचना, नॉर्मल स्ट्रेच करना है लाइक this.
ये आपकी थोरासिक मोबिलिटी, इसमें आपकी पूरी बैक की मिडल बैक जो होती है उसकी मोबिलिटी होगी अच्छे से, और इसमें आपके अडक्टर मसल और आपकी फ्लेक्सर्स मसल जो रनिंग करने में सपोर्ट करते हैं आपकी खासकर, वो आपकी इसमें स्ट्रेच रहेंगी। जब भी आप स्ट्रेच करोगे तो बैक को पीछे की तरफ नहीं मारना, तो ऐसे ही स्ट्रेच करना आपने ये वाला। उसके बाद आपके ग्रोइन मसल ऐसे बैठ के, और एल्बो को, कोहनी को आपने थाई के अंदर लगाना और बाहर की तरफ पुश करना है, लाइक this. इसमें मैंने लास्ट शुरू में बता रखा है, एल्बो को अच्छे से पुश करना बाहर की तरफ। उसके बाद फिर आपने इनर थाई की स्ट्रेचिंग करनी है, ऐसे मोबिलिटी जब भी आप मूवमेंट करोगे तो आगे पीछे की तरफ आपने मूव करना है। अगर ये करते टाइम आपको नी में पेन होता है तो प्लीज़ प्लीज़ ये एक्सरसाइज अवॉइड कीजिए। सिर्फ नीचे बैठ के जो इससे पहले बताया था ना डीप स्क्वाट्स में इनर थाई का, वो आप कर सकते हैं। और जब भी एक्सरसाइज करेंगे दोनों प्लीज़, ये और इससे पहले वाली, तो नी के नीचे कुशन रखना आपने। नी के नीचे कुशन का मतलब होता है कि आपका फोम रखनी है आपने, फोम नी के नीचे रख के तब आपने स्ट्रेचिंग करनी है। उसके बाद आ गया आपका पिजन स्ट्रेच। अब ये आ गया आपकी पोस्ट वर्कआउट, यानी जब आप एक्सरसाइज करके जा रहे हो तब ये आपने स्ट्रेचिंग करनी है। और जो भी स्ट्रेचिंग आप ये करोगे इसमें 15 से 30 सेकंड तक आप होल्ड कर सकते हो। 15 से 30 सेकंड ध्यान रहे कि 15 से 30 सेकंड आपने होल्ड करना है। इन सब में 15 से 30 सेकंड होल्ड रहेगा। ये सब ये मैंने प्री वर्कआउट में बताई थी, उसमें मूवमेंट रहेगी, इसमें होल्ड रहेगा। सो इस बात का ध्यान रखें। दोबारा से हैमस्ट्रिंग स्ट्रेच करेंगे हम, 15 से 30 सेकंड होल्ड करना है ये स्ट्रेचिंग अब।
स्टार्ट रखना। थोड़ा सा पीछे चले जाओ एक बार।
उसके बाद हम करेंगे काफ मसल का स्ट्रेच, पिंडली की मसल का, second heart of body calf muscle को बोला जाता है क्योंकि ब्लड पंप करती है आपका ये हार्ट की तरफ, तो इसको स्ट्रेच करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी की वजह से हील पेन और ये सब आने के चांस ज़्यादा रहते हैं। सो सो ये कुछ प्री और पोस्ट स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेज थी। जब भी आप रनिंग करने ग्राउंड में आते हो, जाते टाइम क्या करना है। फिर भी अगर आपकी कोई भी क्वेरी है या कोई भी आपका क्वेश्चन है तो प्लीज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट आपसे, आराम से आप क्वेश्चन कर सकते हो। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। किसी का भी कोई भी इशू है, आप देश के लिए इतना वो सब सोच रहे हो, आप आर्मी में जाना चाह रहे हैं, कोई पुलिस में जाना चाह रहा है, तो आपके लिए मोस्ट welcome है। किसी की भी कोई इंक्वायरी है, प्लीज़ प्लीज़ किसी भी टाइम आप मैसेज डालिए, आपको उसका आंसर मिलेगा। Thank you so much. Video आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जिन भाइयों को इसकी वीडियो ज़रूरत है वो उनको ज़रूर भेजिए आगे।
आर्मी सीरीज़ में भी मैं 10 से 15 वीडियो बनाने वाला हूँ कि भागते टाइम नी में पेन होता है, एंकल मुड़ता है, एंकल में पेन रहता है, नीचे एडी में पेन रहता है, वो मैंने ऑलरेडी बना भी रखी है वीडियो में, उसका लिंक सेंड कर दूंगा आपको। बैक में पेन रहता है भागते टाइम, शोल्डर में पेन होता है, तो इस टाइप की सारी मैं वीडियो बनाऊंगा। प्लीज़ मेरे चैनल से टच रहिए और।